हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class-12th Chemistry में Chapter-1 स्टार्ट कर रहा हूं 2025 के लिए। एक नया बैच है बच्चों, और आपको प्लेलिस्ट में क्रम से वीडियोज मिलते रहेंगे। मतलब बाद में जो भी वीडियोज आपको प्रोवाइड किया जाएगा 2025 का एक नया प्लेलिस्ट बन जाएगा, जिसमें आपको परेशानी नहीं होगी। लेक्चर नंबर फर्स्ट है, चैप्टर जो आपका फर्स्ट है बच्चों न्यू एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग, जिस चैप्टर का नाम है विलयन। देखिए कुछ स्टेट में जैसे बिहार बोर्ड में Chapter-1 में सॉलिड स्टेट है, लेकिन न्यू एनसीईआरटी में Chapter-1 में आपका Solution है जिसका नाम हिंदी में विलयन है। और आज हम पूरा विलयन पर ही बात करेंगे, क्योंकि आज का जो लेक्चर है पूरा बेसिक है, चैप्टर का पूरा बेसिक है, इसलिए प्लीज आप लोग इसे लास्ट तक जरूर देखना, ताकि यहाँ से यदि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाए तो आपसे बन जाएगा। विलयन देखेंगे, साथ में विलयन के घटक और विलयन के प्रकार। विलयन के प्रकार जैसे मान लीजिए पदार्थ की अवस्था के आधार पर और सांद्रता के आधार पर विलयन के प्रकार। आज का काफी महत्वपूर्ण है और यहां से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो लास्ट तक जरूर देखिएगा। और जो बच्चे पहली बार चैनल पे आए हैं, यदि 12th क्लास का बेहतरीन तैयारी करने के लिए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं बच्चों हम विलयन की। विलयन होता क्या है? दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को विलयन कहते हैं। विलयन में दो घटक होते हैं बच्चों, एक तो आपका होता है विलायक और दूसरा आपका विलेय। तो यहां पर मैं पहले कहता हूं विलायक और दूसरा जो आपका घटक है वो विलेय। दो घटकों से मिलकर बनता है विलयन। मतलब आपका विलायक और विलेय जब आपस में मिल जाता है तो बन जाता है विलयन। अब विलायक और विलेय है क्या? जैसे मैं एक पात्र ले लूं और पात्र में बच्चों पानी रखूं, देखिएगा थोड़ा सा मैं यहां पे एक पात्र ले रहा हूं छोटा सा, और इस पात्र में, इस पात्र में मैंने पानी भर दिया। क्या भर दिया? पानी। अब ये जो पानी है बच्चों, ये जो पानी है ये आपका विलायक है। पानी जो होता है वो विलायक है। क्या है? विलायक। क्या विलायक है बच्चों, ठीक है। और इसमें अल्प मात्रा में शक्कर डाल दिया ऊपर से, ये चीनी डाल दिया या नमक डाल दिया। ये जो नमक डाला वो विलेय है। मतलब जिसकी मात्रा अधिक है वो आपका विलायक कहलाता है, जिसकी मात्रा अधिक है वो आपका विलायक है, और जिसकी मात्रा कम है वो विलेय है। फिर से समझो, जिसकी मात्रा अधिक है, जिसकी मात्रा अधिक है वो विलायक है, और विलयन में जिसकी मात्रा कम है वो विलेय है। अब विलायक जो है अपने ऊपर किसी अन्य वस्तुओं को घोलता है, मतलब जो किसी अन्य पदार्थ को घोलता है। विलयन में उपस्थित वह घटक जो अन्य पदार्थ को घोलता है वो आपका विलायक, और जो घुलता है वो विलेय है। तो फिलहाल तो यहाँ पर विलयन की परिभाषा क्या है, दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को हम विलयन कहते हैं। अब ये समांगी मिश्रण क्या है सर? जैसे बच्चों इस पानी में यदि आप नमक डाल दिए तो नमक पूरी तरह से अच्छे तरीके से घुल जाता है, नमक का टुकड़ा आपको दिखाई नहीं देगा। लेकिन वहीं पे इस नमक, पानी, नमक के जगह पानी में आप रेत डाल दो तो रेत जो है नहीं घुलता, तो फिर रेत आपका समांगी मिश्रण नहीं होगा। फिलहाल सबसे पहले मैं बात कर रहा हूं नमक की। यदि आपने पानी में नमक डाला तो नमक अच्छे तरीके से घुल गया, तो ये जो आपका समांगी मिश्रण मिल गया, क्योंकि भाई साहब पूरी तरीके से पानी में नमक विलेय है, घुलनशील है, हर जगह बराबर मात्रा में मिल जाता है। पानी में आप दूध डाल दो, जब पानी में दूध डालोगे तो दूध भी पानी के हर एक भाग में अच्छे तरीके से मिल जाता है, तो आपका विलयन वो समांगी विलयन कहलाया, मतलब अच्छे तरीके से मिल गया तो समांगी मिश्रण। लेकिन वहीं पे जैसा मैंने कहा, दूध में आप रेत डाल दो, पानी में आप रेत डाल दो, तो क्या वो मिलता है? तो वो भी समांगी मिश्रण हो जाता है। तो समांगी मिश्रण का मतलब ये हुआ कि दो पदार्थों को जब आपस में मिलाते हैं तो जब अच्छे तरीके से मिल गया तो वो आपका समांगी मिश्रण कहलाता है। तो दो पदार्थों के समांगी मिश्रण या दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को हम विलयन कहते हैं। विलयन के दो घटक हैं, एक विलेय और एक विलायक। विलायक का मतलब होता है विलयन में जिसकी मात्रा अधिक होती है, विलयन में जिसकी मात्रा अधिक होती है वो आपका विलायक कहलाता है, सॉल्वेंट कहलाता है। इंग्लिश में कहलाता है बच्चों सॉल्वेंट। क्या? सॉल्वेंट। और जिसकी मात्रा कम होती है वो कहलाता है सॉल्यूट। यानी विलयन में जिसकी मात्रा कम होती है वो आपका कहलाता है सॉल्यूट। ठीक, तो इंग्लिश में भी आप लोग लिख लो, और विलयन का इंग्लिश है सॉल्यूशन। चीजें क्लियर है। अब इसको जब हम आगे पढ़ाई करेंगे, प्रतिशतता, नॉर्मलता, मोललता, मोलरता, तो इसके घटक को हम ए और बी मानकर चलते हैं, क्योंकि यहां पर जानना जरूरी है। यदि आज आप लोग पूरा बेसिक समझ लेंगे तो आगे चलकर कोई दिक्कत नहीं होगी। इस घटक को हम ए से रिप्रेजेंट करेंगे और इस घटक को हम बी से रिप्रेजेंट करेंगे, याद रखिएगा। ठीक है बच्चों, कोई दिक्कत तो नहीं है। जब भी हम आगे चलकर इसको लेकर चलेंगे तो घटक ए और बी मानकर चलेंगे, तो पूरे चैप्टर में हम ए और बी मानेंगे तो फिर अभी से आपको परेशानी नहीं होगी। अब जैसे मैं बात करता कि मान लीजिए विलायक का, विलायक का, विलायक का द्रव्यमान, द्रव्यमान यदि भार, द्रव्यमान यदि, तो अब मैं कहता इसका एम आपका ए हो जाता। और जब विलेय की बात करता बच्चों, विलेय की, विलेय की, तो ये हो जाता आपका, मतलब आणविक द्रव्यमान ये हो जाता एम बी।
ठीक है, यदि विलायक की मात्रा में बोल देता, मात्रा, विलायक की मात्रा, तो वेट, भार जिसे बोलते हैं, तो डब्ल्यू ए, और वहीं पे विलेय की मात्रा तो फिर आप कहोगे डब्ल्यू बी। तो ये आगे चलकर काम आएगा, इसलिए दो घटकों में वियोजित किया, एक विलायक जिसकी मात्रा अधिक है, दूसरा विलेय जिसकी मात्रा कम है। विलायक का आणविक द्रव्यमान एम ए, विलेय का आणविक द्रव्यमान एम बी, और जब मात्रा की बात करेंगे तो डब्ल्यू ए बटे डब्ल्यू बी। ऐसे वाष्प दाब की बात करेंगे तो विलायक के लिए पी ए हो जाएगा वाष्प दाब, विलेय के लिए पी बी हो जाएगा वाष्प दाब। ऐसे जब हम मोल प्रभाज निकालेंगे तो एक्स ए हो जाएगा, इसका हो जाएगा एक्स बी हो जाएगा। मोलों की संख्या के लिए एन ए हो जाएगा और एन बी हो जाएगा। सारा चीज क्लियर हो गया क्योंकि ये आगे चलकर काम में आने वाला है। तो फिलहाल अभी इसकी परिभाषा आप लोग लिख लें कि दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को विलयन कहते हैं। इसके दो घटक होते हैं, एक विलायक और विलेय। अब बच्चों जो इस चैनल में पहली बार आया है और यदि चाहता है प्रॉपर नोट्स के लिए तो आपको यही नोट्स मात्र हंड्रेड रुपीज में दिया जाता है। कंटेक्ट नंबर nine six eight five two nine nine one four nine, WhatsApp में आप मैसेज करें, हंड्रेड रुपीज चार्ज है, लेकिन प्रॉपर रूप से नोट्स मिल जाते हैं। विलायक पदार्थ का वह घटक है जिसमें विलेय के कण विलेय हो जाते हैं, मिल जाते हैं। तो यहां पर परिभाषा आप लोग लिख लेना, पदार्थ का वह घटक जिसमें विलेय के कण क्या हो जाते हैं, विलेय हो जाते हैं, मिल जाते हैं। यहां पर विपरीत होते हैं, इसका मतलब ये नहीं, इसका विलेय हो जाते हैं। यहां पर याद रखिएगा, विलेय के कण वैसे विपरीत होंगे ही, लेकिन विलेय हो जाएंगे, मिल जाएंगे, विलायक कहलाता है। दूसरा शाब्दिक परिभाषा आप लोग लिखो, विलयन में जिस घटक की मात्रा अधिक होती है, जिस घटक की मात्रा अधिक होती है वो आपका विलायक कहलाता है, और विलयन में जिस घटक की मात्रा कम होती है उसे हम विलेय कहते हैं। ठीक बच्चों, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब ये जो आपका विलयन होता है, दो अंगी, त्रिअंगी, चार अंगी होता है, तो इसमें ऐसा भी कभी-कभी देखने को मिल जाता है कि द्विअंगी विलयन का मतलब क्या है। द्विअंगी विलयन, द्विअंगी विलयन, द्विअंगी विलयन का मतलब है केवल और केवल दो घटक हैं, ए और बी, मतलब दो घटकों से मिलकर बना है, इसलिए इसे हम द्विअंगी विलयन के नाम से जानते हैं। वहीं पे बच्चों यदि कोई बोल दे कि त्रिअंगी विलयन का मतलब क्या है, त्रिअंगी विलयन, त्रिअंगी विलयन यदि कोई बोलेगा तो इसका मतलब ये है कि इसमें तीन घटक हैं, ए, बी और सी, तीन घटकों से मिलकर बना हुआ है त्रिअंगी विलयन। इसके बाद बच्चों यदि हम चार अंगी विलयन की बात करते हैं, चार अंगी विलयन, तो चार अंगी विलयन में क्या होगा, चार घटक होंगे। कितने घटक होंगे, चार घटक, ए, वी, सी और डी। तो ये चीज आपको याद रखना है। द्विअंगी विलयन में केवल दो घटक मिला हुआ है, त्रिअंगी विलयन में तीन घटक मिला हुआ है और चार अंगी विलयन में चार घटक मिला हुआ है। तो ये भी चीज आपको जानना जरूरी है क्योंकि बेसिक है कि द्विअंगी विलयन क्या कहलाएगा, ऐसा विलयन जिसमें केवल दो घटक होंगे। त्रिअंगी विलयन मतलब आपका बच्चों तीन घटक से मिलकर बना हुआ। जैसे मान लीजिए नमक और पानी तो केवल द्विअंगी, लेकिन वही आप पानी में नमक भी डाल दिए और शक्कर भी डाल दिए तो त्रिअंगी हो गया। और भी मान लीजिए नमक भी डाले, शक्कर भी डाले, पानी भी डाले, उसमें थोड़ा सा नींबू भी डाल दिए, नींबू का रस, तो आपका हो जाता है चार अंगी। तो ये क्लियर रहना चाहिए कि द्विअंगी, त्रिअंगी या चार अंगी क्या है। केवल दो घटक है द्विअंगी। विलयन कभी एक अंगी हो नहीं सकता है। क्यों? क्योंकि विलयन एक घटक से मिलकर बना ही नहीं रहता है। विलयन क्या होता है? मिश्रण। विलयन एक प्रकार से मिश्रण, तो उसमें दो या दो से अधिक घटक होंगे तभी वो विलयन कहलाएगा, अन्यथा विलयन नहीं कहलाता। ठीक, अब विलयन, विलयन के प्रकार के बारे में बात करेंगे बच्चों। जो पहला हमारा प्रकार है अवस्था के आधार पर और दूसरा है सांद्रता के आधार पर। तो पहले हम बात करेंगे पदार्थ की अवस्था के आधार पर, पदार्थों के अवस्था के आधार पर, पदार्थों के अवस्था के आधार पर। अवस्था मतलब ठोस को ठोस में मिलाओ, ठोस को द्रव में मिलाओ, द्रव को ठोस में मिलाओ, ये अवस्था के पदार्थों के अवस्था के आधार पर। थोड़ा समझिएगा, बिल्कुल सिंपल है, बहुत कठिन नहीं है बच्चों। अब जैसे मैं बात करता हूं, सबसे पहले चाहे आप ठोस विलयन ले लो, चाहे आप लोग द्रव विलयन ले लो, चाहे आप जो भी लेना है। जैसे पहले हम गैसीय विलयन लेते हैं। गैसीय विलयन का मतलब यह है कि गैस में सब कुछ मिलाएंगे। गैसीय विलयन के तीन प्रकार होंगे, थोड़ा समझिएगा, चीजें क्लियर रहेगा। पूरा मैं लिखने के लिए आपको स्क्रीनशॉट लेने के लिए समय दूंगा, आप बिल्कुल परेशान नहीं होना। गैसीय विलयन का मतलब यह हुआ कि गैस में ही हम मिलाते हैं, गैस में मिलाएंगे बच्चों, गैस में गैस मिला दें, गैस में गैस मिला दें। दूसरा है गैस में हम द्रव मिला दें, द्रव भी मिला सकते हैं। तीसरा है गैस में हम ठोस मिला दें। ये चीज है, मतलब गैस में गैस मिलाते हैं तो भी विलयन बनेगा, गैस में द्रव मिलाते हैं तो भी विलयन बनेगा, और गैस में यदि ठोस मिला दें तो भी विलयन बनेगा। तो ये आपका हो जाता है गैसीय विलयन, यानी जिसमें विलायक आपका गैस हो, विलायक मतलब जिसकी मात्रा अधिक हो, विलायक मतलब जिसकी मात्रा अधिक हो, तो आपका कहलाता है बच्चों गैसीय विलयन। तो यदि विलयन में जिसकी मात्रा अधिक है वो गैस है तो वो आपका गैसीय विलयन कहलाएगा। इसलिए तो बोला ये विलायक है पूरा का पूरा और ये विलेय है, तो गैस में गैस मिलाया, गैस में द्रव मिलाया, गैस में ठोस मिलाया। तो कोई एक आध एग्जांपल बताओ, गैस में गैस मतलब यहां पर वायु में ऑक्सीजन लिख दो, इसका एग्जाम्पल, वायु में ऑक्सीजन, क्या बच्चों वायु में ऑक्सीजन मिला दो, ठीक है, या वायुमंडल में ऑक्सीजन का मिश्रण, गैस में गैस का मिश्रण है, या गैसों का मिश्रण, ये चीज हो गया।
अब गैस में द्रव कैसे होगा? अब आपके मन में कंफ्यूजन होगा कि कहां से आएगा सर गैस में द्रव। अरे भाई जल वाष्प, जल वाष्प देखते हो ना भाई, पानी कैसे बरसता है, जल वाष्प के रूप में रहता है, अर्थात जल के छोटे-छोटे जो कण हैं बूंद के रूप में हवा के साथ मिले रहते हैं बच्चों, तो वो कहलाता है जल वाष्प। क्या कहलाता है? जल वाष्प। वायु में जल वाष्प रहेगा, जल वाष्प किसमें रहेगा? वायु में, वायु में मिला रहेगा। इन जल वाष्पित होकर के वायु में जब मिल जाता है तो वो आपका कहला जाता है गैस में द्रव का मिल, अ, मिश्रण। ठीक है, अब गैस में ठोस कैसे मिलता है यार, ये तो सबसे बढ़िया है। आप देख लो धुआं, धुआं में कार्बन का कण रहता है, धुआं सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। धुआं, धुआं में कार्बन का कण, कार्बन का कण क्या होता है? ठोस होता है। कार्बन का कण क्या होता है? ठोस होता है। और धुएं में मतलब वहां पे हवा में कहीं ना कहीं वायु में वो मिला रहता है, कार्बन डाइऑक्साइड मुख्य रूप से रहता है उसमें। ठीक है, ये हो गया आपका तीन प्रकार। और ऐसे एक और अच्छा एग्जाम्पल, गैस में ठोस का मिलना, कपूर का, कपूर का वायु, कपूर का वायु से मिश्रण, कपूर का वायु से मिश्रण। ठीक, तो ये एग्जाम्पल है, कभी-कभी पूछ दिया जाता है, तो आप लोगों को क्लियर होना चाहिए। इसके बाद दूसरा जो विलयन है वो द्रव विलयन। द्रव विलयन का मतलब द्रव में हम द्रव मिलाएंगे, द्रव में हम गैस मिलाएंगे, द्रव में हम ठोस मिलाएंगे। ठीक है, तो इसके भी तीन प्रकार हैं बच्चों। द्रव में हम क्या मिला दें, जैसे गैस मिला दें, द्रव में क्या मिला दें, गैस मिला दें। द्रव में हम क्या मिला दें, द्रव मिला दें, और द्रव में हम क्या मिला दें, ठोस मिला दें। इसके भी तीन प्रकार हैं। द्रव में गैस मिला दो, द्रव में द्रव मिला दो, द्रव में ठोस मिला दो। इसके तीन प्रकार किस प्रकार से एक्सप्लेन करोगे, कोई भी एक एग्जांपल बताओ कि द्रव में गैस, तो आप लोगों को पता होगा कि पानी में जब ऑक्सीजन मिलाते हैं, पानी में ऑक्सीजन मिला रहता है, तो आपका द्रव में गैस का विलयन कहला गया। द्रव में द्रव, द्रव में द्रव, ये तो पानी और दूध मिला दो, बस खत्म कहानी। पानी और दूध इसका सबसे बढ़िया उदाहरण है। यदि द्रव में ठोस, तो यार पानी और शक्कर, पानी प्लस आप लिख लो शक्कर लिख लो या नमक लिख लो, ये लिख लो, तो ये आपका बढ़िया एग्जाम्पल हो गया, द्रव विलयन हो गया। इसी प्रकार से जो तीसरा प्रकार है बच्चों, वो ठोस विलयन का है। इसका है ठोस विलयन का। ठोस विलयन का मतलब ये हुआ, ठोस में आप गैस मिलाओ, ठोस में आप गैस मिला दो, ये पहला प्रकार हो गया। ठीक है, दूसरा ठोस में आप द्रव मिला दो, ठीक है, और ठोस में ठोस मिला दो। ठोस में ठोस तो मिश्र धातु आप लोग पढ़े होंगे टेंथ क्लास में भी मिश्र धातु, ठीक है, या नाइन्थ क्लास में। तो इसमें ऐसा कोई एग्जाम्पल बताओ जिसमें ठोस में गैस, ठोस में गैस मिलाना है। तो ठोस में गैस मिलाने का तात्पर्य यह है कि जैसे हाइड्रोजन का पैलेडियम पीडी में H2 का अधिशोषण, हाइड्रोजन का अधिशोषण हो जाता है, मतलब उसके सतह पर जाकर के अधिशोषित हो जाता है, जमा हो जाता है हाइड्रोजन गैस। तो ये पैलेडियम पर H2 का अधिशोषण, ठीक है। अब ठोस में द्रव, पारे का सोडियम के साथ अमलगम, पारे का, पारे का सोडियम के साथ अमलगम जो बनाया जाता है, तो पारा आपका द्रव हो गया, सोडियम आपका ठोस हो गया। तो ये इसका एग्जाम्पल है, ठोस में द्रव मिला दिया। और ठोस में ठोस तो आपका मिश्र धातु है, जैसे पीतल ही बनता है, पीतल एक मिश्र धातु है। तांबे में जिंक का विलयन, तांबे और जिंक मिला दो तो आपका पीतल बन जाता है। तो इस तरीके से अवस्था के आधार पर इनको तीन भागों में बांटा गया है। एक आपका गैसीय विलयन, यानी गैस में जब हम तीनों को मिलाएंगे, फिर द्रव विलयन, द्रव में हम तीनों को मिलाएंगे, और फिर ठोस विलयन। अब इसका आपको स्क्रीनशॉट तो लेना ही पड़ेगा, तो फिलहाल ये गैसीय विलयन का आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो। बाकी नोट्स लेने का प्रॉपर रूप से तरीका मैं बता ही दिया हूं, आप लोग हमारे नंबर पर कांटेक्ट करके नोट्स ले सकते हैं। ये द्रव विलयन है, हमने आपको समझा दिया बच्चों। सेम इसी तरीके से आपको नोट्स तैयार करते चलना है। बाकी हम हर टाइम में स्ट्रेटजी से पढ़ाएंगे, ऐसा नहीं है। अभी आपको टॉपिक वाइज टॉपिक कराएंगे, फिर क्वेश्चन आंसर वाले है ना वीडियोज लाएंगे, फिर ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन लाएंगे, इस चैप्टर के जितने न्यूमेरिकल्स हैं उस तरीके के क्वेश्चन, मतलब हर तरीके से आपको समझाया जाएगा। और फिर एग्जाम टाइम में हम मैराथन क्लास लाएंगे। अब हम बात करेंगे बच्चों सांद्रता के आधार पर विलयन के प्रकार। पांच भागों में बांटा गया है, एक तनु विलयन, दूसरा सांद्र विलयन, संतृप्त, असंतृप्त और अतिसंतृप्त। बहुत ही सिंपल तरीके से समझेंगे, लेकिन इसे आप लोगों को थोड़ा सा, थोड़ा सा कंसंट्रेट के साथ समझना है, तभी क्लियर हो पाएगा। पहला जो बच्चों तनु, तनु का मतलब क्या होता है? तनु विलयन का मतलब होता है कि एक ऐसा विलयन, एक ऐसा विलयन जिसमें विलेय पदार्थ की मात्रा अत्यंत कम हो, अत्यंत सूक्ष्म हो। जैसे मान लीजिए एक लीटर यहां पर एच टू ओ है, एच टू ओ आपका एक लीटर है बच्चों, कितना है? एक लीटर, ठीक। इसमें आप एक ग्राम शक्कर डाल दो, मात्र एक ग्राम, एक ग्राम शक्कर डाल दो, मतलब यहां पर C six H sorry C twelve H twenty two O eleven. अब ये आपका एक ग्राम शक्कर डाले तो मतलब बहुत कम मात्रा में जब, यानी विलेय पदार्थ की मात्रा बिल्कुल कम हो, अत्यंत कम हो, तो आपका तनु विलयन कहला जाता है। जब दूसरे भाग में चलते हैं सांद्र विलयन, सांद्र विलयन। सांद्र विलयन में आप एक ग्राम की जगह यहां पर डाल दो, मान लीजिए कितना डालोगे, जैसे आप एक ग्राम की जगह है ढाई सौ ग्राम डाल दो, ठीक है, मतलब 200 ग्राम डाल दो, 200 ग्राम डाल दो एक लीटर, एक लीटर एच टू ओ में, तो अब यहां पर ये सांद्र कहलाया, मतलब अत्यंत मीठा हो जाएगा पानी। तो जब विलेय पदार्थ की मात्रा बहुत कम है, विलायक की अपेक्षा अत्यंत कम है, बहुत सूक्ष्म है, तो वो आपका तनु विलयन कहलाता है। लेकिन वहीं पे जब विलेय पदार्थ की मात्रा अधिक होती है, ज्यादा मात्रा में मिली रहती है, तो वो आपका सांद्र विलयन कहलाया। दो चीज तो क्लियर हो गया। जब हम तीसरे में जाते हैं संतृप्त विलयन। संतृप्त विलयन का मतलब यह होता है कि जितना उसमें घोलने की क्षमता थी उतना हमने विलेय पदार्थ मिला दिया, अब उससे और अधिक वो नहीं घोल सकता। जैसे आप पानी पीना चाहते हो, पांच गिलास पी सकते हो, तो आपको पांच गिलास पानी हमने दे दिया, अब आपके पास क्षमता नहीं है कि उससे और ज्यादा पानी पी लो। मान के चलता हूं कि मेरे पास एक क्या था, पात्र था और उसमें पानी भरा हुआ था और इसमें इतना क्षमता था कि ये 500 ग्राम शक्कर को घोल सकता था, तो हमने इतना मिला दिया, तो ये जो विलयन बना वो संतृप्त विलयन बना। देखो तनु विलयन का मतलब होता है जिसमें विलेय पदार्थ की मात्रा बहुत कम हो, बहुत कम हो। सांद्र विलयन का मतलब है जिसमें विलयन, विलायक की अपेक्षा विलेय की मात्रा थोड़ी सी अधिक हो। संतृप्त का मतलब है जितनी इसकी आवश्यकता है, जितनी क्षमता है घोलने की, उतना यदि उसमें विलेय पदार्थ है तो आपका संतृप्त विलयन कहलाया। लेकिन वहीं पे जब आपका असंतृप्त विलयन, असंतृप्त विलयन का तात्पर्य यह है कि भाई साहब 500 क्षमता था 500 ग्राम यहां पर घोलने के लिए, लेकिन इसको 400 ग्राम ही दिया गया, तो अभी ये 100 ग्राम और घोल सकता है, वो आपका कहलाया असंतृप्त। मतलब जितना विलेय पदार्थ की मात्रा की आवश्यकता थी उतना नहीं मिल पाया, अर्थात अभी और विलेय पदार्थ की मात्रा घोली जा सकती है, वो आपका असंतृप्त विलयन कहलाया। जैसे आपने कहीं मान लीजिए निमंत्रण में गए, आपकी क्षमता थी 10 पूड़ी खाने के लिए और आपको दिया गया 8, तो आप सपने में भी सोचोगे कि 2 पूड़ी और मिल जाता तो खा लेते, मतलब आप अभी संतृप्त नहीं हो, तो क्या कहलाएगा, असंतृप्त। लेकिन वहीं पे जब आपको पूरा भोजन मिल जाता, 10 के 10 पूड़ी मिल जाती, तो आपके मन में एक संतुष्टि आ जाता कि हाँ भाई हम संतृप्त हैं, हमको जितना जरूरत था हमने खा लिया। तो जब मान लीजिए संतृप्त का तात्पर्य यही है कि जितनी हमारे पास क्षमता थी उतना हमने पा गया, उससे और ज्यादा हमारे पास क्षमता आई नहीं है। और यदि उससे और ज्यादा आपने क्षमता, यदि 10 पूड़ी खाने की क्षमता थी और ज्यादा मतलब 2 पूड़ी खा लिए, तो फिर भाई वो आपका अति संतृप्त हो गया। क्या कहलाया, अति संतृप्त। मतलब कहने का तात्पर्य ये हुआ कि जब विलेय पदार्थ के आ, मिलने की क्षमता से भी ज्यादा विलेय मिला दिया जाए, मतलब विलायक का क्षमता हमारे पास 500 ग्राम, लेकिन इस 500 ग्राम के जगह आपने 100 ग्राम और डाल दिया तो ये 600 ग्राम हो गया, तो एक्स्ट्रा हो गया ना, अब वो घुलेगा ही नहीं। तो जब मतलब विलेय पदार्थ की मात्रा संतृप्त विलयन के अपेक्षा थोड़ी सी अधिक हो जाए तो आपका अति संतृप्त हो गया। वैसे भी क्लियर हो गया होगा कि मान लीजिए आप निमंत्रण खाने गए हैं, 10 पूड़ी खा सकते हैं, मतलब 10 रोटी खा सकते हो, आपको 10 के 10 पूरा मिल गया, पेट भर गया, संतृप्त हो गए, हाँ बढ़िया बढ़िया मजा आ गया। लेकिन 10 से कम मिल गया, आपको 8 ही मिला, तो अब आपके मन में आएगा यार कि 2 पूरी कम हो गया, 2 रोटी कम हो गया, तो आप असंतृप्त हो, मतलब विलेय पदार्थ की मात्रा और घोली जा सकती है उसमें, है ना, मतलब और आपको रोटी दिया जा सकता है। लेकिन वहीं पे 10 की जगह आपको 11 मिल गया, 12 मिल गया, तो मतलब 2 एक्स्ट्रा हो गया, तो आपका वो अति संतृप्त हो गया, संतृप्त से भी ज्यादा हो गया। तो यही चीज होता है विलयन में कि संतृप्त विलयन में एक निश्चित ताप पर जिसमें विलेय की मात्रा और ना घोली जा सके वो संतृप्त विलयन कहलाया। लेकिन जिसमें और घोली जा सके, है ना, मतलब जितना चाहिए उसमें नहीं मिला है तो आपका असंतृप्त हो गया। और अति संतृप्त का मतलब है कि जितना चाहिए उससे भी ज्यादा, मतलब संतृप्त से भी ज्यादा विलेय पदार्थ की मात्रा मिल जाती है तो अति संतृप्त विलयन कहला जाता है। तो इस प्रकार से बच्चों आप लोगों ने आज बेसिक रूपरेखा में पूरा चीज समझ लिया, विलयन का प्रकार भी, विलयन से संबंधित। और मैं आपको हमेशा कहता हूं कि आप लोग यदि चैनल में पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, प्लेलिस्ट में आपको क्रम से मिलेगा। और हाँ बच्चों, यदि आप मात्र 100 रुपए में नोट्स ले लेते हैं तो विधिवत आपकी तैयारी होती रहेगी, साथ में क्रम क्रम से आपको, है ना, मैं पढ़ाता रहूंगा, नोट्स से भी आप पढ़ते रहोगे। और एक मतलब विधिवत जिसे बोलते हैं कि जो हम कोशिश करते हैं कि आपके साथ हम वो चीज प्रोवाइड करते रहें तो आपको भी मिलता रहे, ठीक है। तो फिलहाल इस स्ट्रेटजी से आप पढ़ाई करोगे तो डेफिनेट रूप से आपके अच्छे अंक आएंगे। बोर्ड एग्जाम 2025 में जो बच्चा प्रवेश कर चुका है, मतलब 2025 के लिए तैयारी करने लगा है, तो बस चैनल पे जुड़ जाओ और लगातार तैयारी करते रहो। फिलहाल आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।